नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं अपनी Nokia तैंतालीस inch ultra H D smart T V के पटाक्षेप के बारे में आप लोगों के साथ चर्चा करना चाहूँगा। यह टीवी मैंने पिछले वर्ष बारह अगस्त दो हज़ार बीस को फ्लिपकार्ट से ख़रीदा था। इसकी परफॉर्मेंस से हम बेहद ही प्रभावित थे क्योंकि इसकी साउंड क्वालिटी और पिक्चर क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन थे। लेकिन करीब दस माह के प्रयोग के बाद टीवी में एक लंबवत लाइन दिखाई देने लगी। हमने टीवी को डी टी एच और इंटरनेट दोनों के माध्यम से चेक करके देखा कि आखिर समस्या कहाँ है। हमारी समझ के अनुसार समस्या टीवी के डिस्प्ले पैनल में थी। चूँकि टीवी वारंटी के अंदर में था, इसलिए हमने इसकी शिकायत नोकिया की वेबसाइट पर दिए हुए ईमेल पर कर दी। वहाँ से जवाब आया जहाँ पर उन्होंने एक सही ईमेल आईडी को दिया हुआ था जहाँ पर कि हमें शिकायत दर्ज करानी थी। हमारे वारंटी सर्टिफिकेट में भी यही ईमेल आईडी दिया गया था। सही ईमेल आईडी पर शिकायत दर्ज कराने के बाद वहाँ से फ्लिपकार्ट की वारंटी टीम का जवाब जल्दी ही आ गया, जिसमें उन्होंने समस्या के कुछ फोटोग्राफ्स और मोबाइल नंबर की मांग की थी। हमारे Warranty Claim को रजिस्टर कर लिया गया और हमारी शिकायत को उनके सेवा प्रदाता को ट्रांसफ़र कर दिया गया। फ्लिपकार्ट के सेवा प्रदाता के प्रतिनिधि यानी कि रिप्रेजेंटेटिव ने चौबीस जून सन दो हज़ार इक्कीस को टीवी को पूरी तरह से देखा और चेक किया। इसके अलावा उन्होंने टीवी के बिल को भी चेक किया, साथ ही टीवी के पैकिंग केस को भी देखा, क्योंकि यह Warranty Claim का एक हिस्सा है। अतः अपने अनुभव के आधार पे मैं ये आप लोगों से कहूँगा कि टीवी के पैकिंग केस को गारंटी पीरियड तक संभाल कर रखें और इसे फेंकें नहीं। Nokia TV के सर्विस सेंटर के रिप्रेजेंटेटिव्स ने टीवी के कई सारे फ़ोटो खींचे और कुछ वीडियो भी बनाए और उन्हें अपनी रिपोर्ट के साथ भेज दिया। सर्विस सेंटर के रिप्रेजेंटेटिव्स का यह कहना था कि अब कंपनी डिसाइड करेगी कि वह क्या करना चाहती है, या तो वह टीवी को बदल कर देगी या फिर डिस्प्ले पैनल को बदलवाएगी। कुछ दिन तक तो कंपनी का कोई उत्तर नहीं आया। फिर दो जुलाई सन दो हज़ार इक्कीस को फ्लिपकार्ट के Nokia TV के सर्विस सेंटर की ओर से फ़ोन आया, जिसमें उन्होंने यह बताया कि कंपनी रिप्लेसमेंट देने में असमर्थ है, इसलिए वे मेरे टीवी के पूरे पैसे वापस करेंगे और इसके लिए उन्होंने मेरे बैंक अकाउंट डिटेल्स की मांग की। मैंने उनसे अनुरोध किया कि वे इस रिक्वेस्ट को कृपया ईमेल के माध्यम से प्रदान करें। कंपनी के ईमेल के जवाब में मैंने अपने बैंक डिटेल्स उन्हें प्रदान किए। फ्लिपकार्ट द्वारा टीवी का अनइंस्टॉलेशन छह जुलाई सन दो हज़ार इक्कीस को पूरा कर दिया गया। इसके अगले दिन यानी कि सात जुलाई दो हज़ार इक्कीस को टीवी को कलेक्ट करवा लिया गया और यकीन मानिए टीवी के कलेक्ट होने के महज डेढ़ घंटे के अंदर टीवी खरीदने के लिए भुगतान की गई पूरी राशि मेरे खाते में वापस आ गई थी। दोस्तों, टीवी ख़राब होना बड़ी बात नहीं है, लेकिन टीवी ख़राब होने पर फ्लिपकार्ट द्वारा उत्कृष्ट सेवा का प्रदर्शन किया गया, जो कि वास्तव में सराहना का पात्र है। हमने इस रिफंड के पैसे से दोबारा से Nokia TV को ख़रीदने का ही मन बनाया था, लेकिन इसी बीच में हमारा फिलिप्स का पुराना टीवी सही होकर वापस आ गया था, इसलिए हमने नए टीवी को ख़रीदने की योजना को त्याग दिया। अब चूंकि हमारा पुराना टीवी नॉन स्मार्ट था, इसलिए इस टीवी को स्मार्ट बनाने के लिए हमने नोकिया स्ट्रीमिंग डिवाइस को ख़रीदा, जिसके ऊपर वीडियो हम कभी आगे बनाएंगे। नोकिया स्ट्रीमिंग डिवाइस लगाने के बाद हमारा non smart Philips T V smart T V में बदल गया। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि वारंटी पीरियड में टीवी के ख़राब होने और उसके संबंध में आवश्यक कार्रवाई करने की सूचना देता हुआ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा।
दोस्तों, मेरा नाम है अमृत सिंह और यदि वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और यदि इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।